हलो फ्रेशिपी को बनाना काफी आसान होता है और यह काफी दाइस लगती है बहुत कम इंगीडियन्स भी हम इसे त्यार करने वाले हैं यह इसे बनाने पर हमें लाइक पनी टिक के ज़िए यह यह रेशिपी आपके घरवालों को जरूर प्रसंद आएगी इस लिए इस नाव सवे काटा है, अगर सवे का अटा ना मिले हैं, आपसे चाहन कर लें, यहांपर पर इंगिदेंस स्पून जीरा, यहांपर हमने नॉर्मल जीरा होता है, वहं यूज जीरा है, ग्रैट के होगा अधरक को आप इस तरीके से अच्छी से ग्रैट कर लें, नेक्स्त आपर चेह ए यहां मोफली दाने को पहले मैंने रॉष्ट्र किया उसके बाद इसको मिक्सी में इस तरीके से अच्छी से ग्याट कर लिया है चॉप्ड ग्रीन चिली वन बॉइल पोटेटो और हाफ लेमन स्लाइस सबसे पहले ग्याश की फ्लेम कॉन करके हम उसमे अट करेंगे टूक अप वाटर इसी कप के मेजरमेंट से हम यहाँ पर सावे को भी यूज मिलेंगे अब हम इसमे अट करेंगे वन टी स्पून घी हमें यहाँ पर बहुत कम घी या तेल में इस रेसिपी को तयार करना है सिर्फ हम एक छूटी चमच घी समे अट करेंगे घी के एट करने पर अब हम इसमे अट करेंगे जीरा हमने यहाँ पर जो नॉर्मल जीरा यूज में लिया था उसी जीरी को हम इसमे अट करेंगे आपको यहाँ पर सिक्कावा जीरा यूज में नहीं लेना है चॉप्ड ग्रीन चिली, ग्रेट की हुआ अधरक, वन टीस्पून, ब्लैक पेपर सॉल्ट और स्वाथ के एक रोडिंग सेंधा नमक और इन सभी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगी इन सभी को अच्छे से मिक्स करने पर इसी स्टेप पर हम इसमें एट करेंगी तो हमें यह आप पर एक कप सावा यूज में लेना है सावे से डबल क्वांटिटी में हमारा पानी होना चाहिए और इसे हम इन सभी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे कंटीनू चलाते रहेंगे आपको इसे चलाते समय रैस्ट हाथों को नहीं देना है इसे आप लगातर चलाते रहे ताकि यह पानी को अच्छे से अबज़र्व कर सकते आप इस रेसिपी को बनाते समय उन इंगिडियंस को इसकिप कर सकते हैं जो आप रतने यूज में नहीं ले सकते हैं थाम कटिनू चलाते हुए हमें इसका डौ तयार कर लेना है जैसे लग हमारा रोठी का डौ होता है उसी तरीके से थाहिए आप इससे लागातार चलाते रहे आप देख सकते हैं इसने पूरे अच्छे से पानी अफजर्व कर लिया है और हमारा जो डौ है उसने पैन भी अच् इसको हम यहां पर मैश करके एड़ नहीं करेंगे इसको इस तरीके से ग्रैट करते हुए इसमें डालते जाएंगे आपको इस जान रखने है इस समय हमारा गेस का फ्लैम ओफ होना चाहिए इसके बाद आप हम इसमें अच्छा करेंगे हाप टी स्मून लेमन जूस लेमन जूस sat करने से इसमें काफी अच्छा एसा टेश्टह को हमेश करते जाएंगे हमाww सकते हैं आप गर Pfizer आप धेका हैxico कि यह Ilka काफी कि निकल रही है और निकल यह और िणिए को भी जो नि कुला की ही हम इसको एक शैप में तयार करेंगे आप अपनी पासंग क किसी पनारें दो तक के लिए हम इसे इसी तरह से से थंडा हो सके थNS यार हो चुका है अच्छे से अब ठंडा होने के बाद अब हम इसी पीसेज में कट करेंगे इसके लिए मैं यहाँ पर इसको स्मॉल पीसेज में कट कर रही हूं आप अपनी चोईस के एक्रोडिंग इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं अगर आप इस recipe को काफी दिन तक प्राइट कंटेनर में फ्रीज में स्टोर करके भी रख सकते हैं 5-7 दिन तक आप इने बिना किसी प्राब्लम के एंजोई कर सकते हैं और शेलो फ्राइब करकी आप इने फिर से यूज में ले सकते हैं इस तरह से मैंने इनको यहाँ पर स्मॉल पीस में कट कर लिया है आप करने के लिए गैस की फ्लम कौन करके एक पेन में हमने एट कि यह जाता है इस तरीके से अब हम इने अच्छे से दोनो तरब से गोल्डन प्राउन होने तक मीडियम लैम पर तयार करेंगे यह देखिए पांच मिट मिनम इनको तयार होने में लग जाता है आप देख सकते हैं टरब से हमारे अच्या से गॉल्डन ब्राउन हो चुके हैं इसी तरफ से इसके लंड डर खुराइन के कल निए DR사 आप फिर से लेखें करें करें के लिया यह यह दंध फेर्ण करें क्या रंदी अपीर होने तक समयान ही जालाते रहें हैं आप मैंने यहाँ पर इस तरह की स्मॉल स्टिक लिए और एक श्टिक में हम कुछ फाइब सिक पीसेट को इस तरह के से आरेंज करेंगे यह देखी जैसे हम अमारे पनी टिक्तर को आरेंज करते हैं उसी तरह के से हम इसमें इनको आरेंज करेंगे मेरे द्वारा यूज में लिए गए किसी प्रोडक्ट को अगर आप पर्चेच करना चाहते हैं तो उसका लिंक बैने रिस्किप्शन बॉक्स में दिया हुआ है आप आप से जाकर उसे पर्चेच कर सकते हैं आप देख सकते हैं इसी तरह से हम हमारी सबी स्टिक को तयार कर ले लेंगे हमारी व्रत स्पेशल सावे की रेसिपी बनकर तयार है आप इसे दही और टामाटर की चटनी के साथ सारू करें इस नवरात्री आप इस रेसिपी को एक बार जरू ट्राइ करें आई हो फ्रेंज आपको मेरे द्वारा बनाई गई रेसिपी पसंद आई होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्रीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना हो लें फिर मिलेंगे इसी तरह की नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई प्रेंज